अमिज जी आपको न्यूज एटीन नेटवर्क को ये एक्स्क्लूसिव इंटर्व्यू देने का बहुत-बहुत धन्यवाद हम आपके शहर में हैं आपकी कंस्टिट्विंसी गांधी नगर में हैं साबर मपी रिवर फ्रेंट पे हैं आप कह रहे थे कि आप ही ने इसका उद् शुरुआत करते हैं अगर आप पहले दो फेजस को देखें और इसकी चर्चा काफी चल रही है कि वोटर टर्नाउट थोड़ा लो रहा है कुछ-कुछ स्टेट्स में 5-6 पर प्रतिशद भी नीचे रहा है वोटर टर्नाउट तो 400 पार का आपका नारा है 370 भारती जनता प शुदी जी फिर से प्रदान मंत्री जो लोवर टर्नाउट है इसके बहुत सारे कारण है 12 साल के बाद हमत्दाता सुची का सुध्धिकर्म हुआ है दूसरा कारण है कि सामने से कोई लड़ाई ही नहीं है जिसके कारण टर्नाउट पर एक प्रकार से इफेक्ट होता है मगर हमारी पार्टरी की टीम ने मैंने स्वयम बहुत डिटेल एनालिसिस किया है हम दो चरण में 100 पार करकर 100 से भी कई अधिक सिटे जीत के साथ आगे बढ़ रहे हैं तीसरे चरण में तो मुझे 400 पार के लक्स में कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ती है पहली शुरुबात करते हैं हम जी मुद्दों पर कॉन से ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर भारती जनता पार्टि si unite आज तीसरी बार लोगों के बीच जा रही है किन उपलब्दियों को तो आप संक्षेप में बताएं कि किन उपलब्दियों को लेकर आप जन्ता के बीज उतर रहे हैं। देखे, सबसे पहले इस देश में से आतंकवाद और नक्सलवाद, यह दो ऐसी समस्याएं थी, जो कई दसकों से देश के लोकतंत्र के लिए और देश के डेवलप्मेंट के लिए नासुरू बनी हुई थी। ओरिशा, तेलंगाना, आंत्रपदेश, महराष्ट। यह सात राज्यों में से नक्सलवाद पूर्ण रूप से समाप्त हो चुका है। 36 गड़ के चार जिलों में बचा है, वहाँ पर भी अब भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार बनी है। और विगत तीन महिनों के अंदर ही लगबख सो नक्सलवादी मारे गए। मुझे पुरा विश्वास है, मोदी जी के तीसरी बार प्रदानमंत्री बनने के बाद एकाद दो साल में ही देश नक्सलवाद से मुक्ती पालेगा। दूसरा बड़ा इस्शू है, देश की इकोनोमी सब दुरूष्टी से चर्मराई हुई थी। पॉलिसी बनती ही नहीं थी, उत्पादन की गतिविद्या बड़ी मंद पड़ गई थी, निर्याद वंदे मुव घिर रहा था, देश की सारी सर्वजनिक बैंकों की बैलेंसिट भी न बन पाए, अगर सच्ची बनाने जाए, इस प्रकार की स्थिती थी, महगाई आसमान को चूर रही थी, और कुल मिलाकर बजेट के 16 के 16 पेरामिरिटर्स नेगेटिव दिखाई पड़ थी, दसी साल में मोदी जी ने ये परिद्रुष्य को पूर्ण तयाब बड़ा है, शेहर बजार आज आसमान को चूरा है, एफ आई आई के सेलिंग के बाद भी भारतिया मिच फंडों ने बाजार को ताकत दी है, PLI स्कीम के कारण और एक मजबूत इको सिस्टिम के कारण, भारत फैवरेट डेस्टिनेशन मैनुफेक्चर के लिए पूरी दुनिया में बना है, हमारे बच्चे स्टार्ट अप हरोज रजिस्टर कर रहे हैं, हमारी कंपनिया हरोज पे पैदा हुए है, सभी की सभी बैंको की बैलेंस इट अज बहुत अच्छी बन चुकी है, इंडस्टियल ग्रोथ के जितने भी पेरामिटर्स हैं, वो 25 साल के टॉप मोस्ट मार्किंग पर हैं, एक्सपोर्ट रेकोर्ड तोड़कर आगे ही बढ़ता जा रहा है, इसी प्रका सालों तक दुनिया भर की एकोनोमी को ड्राइव करने वाले हैं, वो सभी क्षेत्रों में भारत आज पायोनियर बन चुका है, जैसे ग्रीन हाइड्रोजन मैनिफेक्टरिंग, ठोड़े लेट है, मगर सेमिकंड़क्टर, इलेक्ट्रिकल मोटर, वेहिकल, बैटरी का उत्प इस प्रकार के कई क्षेत्रों के अंदर जो आने वाले 25 साल तक दुनिया की एकोनोमी की दिशा और दसाताई करने वाले हैं, वहां आज भारत एक मजबूत फांडेशन डाल चुका है, और ये फांडेशन पर एक बड़ी इमारत होनी है, तो एकोनोमी भी सुद्री है, सुर की नारा हो या सहरो, हर जगे इंफ्रेस्ट्रेक्चर के डेवलप्मेंट के काम हो रहे हैं, आज 10 लाग करोड का इंफ्रेस्ट्रेक्चर का खर्चा भारत के बजेट में आम बात बन चुका है, जी एस्टी कलेक्शन और डाइरेक्ट टेक्स कलेक्शन अपने सारे काम ही तोड़ते जा रहे हैं, देश के अंदर सिमाओ को चौक चौबन करने का काम भी नरेंद्र मोदी जी ने बहुत अच्छी तरीके से किया है, जनता में भारत का भविश्य उज्वल है, इस प्रकार के विश्वास का निर्मान करने की नेतुतों की जो जिम्मेदारी है, नरेंद्र मोदी जी को इसमें बहुत अच्छे तरीके से सफलता मिली है, पूरे 130 करोड लोग हम विश्व में सर्वप्रथम बन सकते हैं, आत्म विश्वास के साथ आगे बढ़ रहे हैं, हायर एज्यूकेशन हो, नई एकोनोमी पॉलिसी हो, या फिर राम जन्मवभुमी, दारा 370 रटाना, त्रिपल तरलाग समाप्त करना, यू सी सी हो, या देश के क्रिमिनल लौ के अंदर आमुल्चूर परिवर्तन करना हो, हर ख्षेतर के अंदर ये दस साल स्वर्णेम अक्सरों से लिखे जाने वाले दस साल, जनता भी ये फिल कर रही है, कि कोरोना जैसी मह हमारी को इतने अच्छे तरीके से लड़ा जा सका, वो केवल और केवल, नरेंद्र मोदी जी का नित्रुत है, आपके आर्थिक और एकनॉमिक पकड़ भी बहुत अच्छी है, आपने बहुत विस्तार से इसका जवाब दिया, मेरा एक सवाल है, इस से रिलेटेड, जब ये तुष्टिकरल की ओर मुड़ा, थोड़ा हिंदू मुसल्मान हुआ, आप लोगे ने कॉंग्रेस के मैनिफेस्टो को अटाक किया और कहा, प्रगान मंत्री ने राजस्थान में एक रैली में कहा, कि जो है कॉंग्रेस का मैनिफेस्टो में अर्बन नकसल की महक है, इसमें मा कहां से आया, दिखें, हमारा दाहित्व है, कि हमारे खिलाब जो चुनाव लड़ें की मन्साओं को हम उजागर करें, आप मुझे बताएए, इस जमाने में कोई भी पोलिटिकल पार्टी परसनल लोज की बात कर सकती है, क्या देश सरिया के आधार पर चलेगा, एक और हम हम हमारे गोशना पत्र के अंदर, संकल पत्र के अंदर कह रहे हैं, कि हम इनिफर्म सिविल कोड लाएंगे, कॉंग्रेस कह रहे ही, हम परसनल लोग को प्रमोट करेंगे, कॉंग्रेस पार्टी को जवाब देना चाहिए, बहुत महीं, तो पुर मुद्दा है, इसलिए आप कह काम करने की समता है या नहीं है, इसके अधार पर निर्दारीत होंगे, या कॉन्टरेक्टर के धर्म के अधार पर निर्दारीत होंगे, किस तरह से देश चलाना चाहिए, देश की जनता को इसको सोतना पड़ेगा, बहुत समय के बाद देश तुरुष्ट्रीकरण की रादनिती से नरेंद्र मोदी जी बहार निकाल कर रहा है यह फिर से उसी दिशा में ले जा रहे हैं क्योंकि कॉंग्रेस जीतने का आत्मईश्वास घमा चुकी है कि प्रदान मंति जी ने उस रैली में ये भी कहा कि सब के सब की जमापुझी को चेक करके के वहां से आता है देश के प्रदानमंतरी ततकालीन प्रधानमंतरी मन्माउन सिंग्हा बयान अप्ता सिद्ध बयान था कि इस देश के संसाधनों पर सबसे पहला अधिकार माइनोरीटी का और माइनोरीटी में भी मुसलमानों का है अब जब बैल्ट डिस्ट्रुबिट करने की बात आती है तो संसाधन से ही होगी सरकार उसको लोगों की संपती को लेकर डिस्ट्रुबिट करेगी और मैं कहता हूं कि अगर इस सच नहीं है तो कॉंग्रेस पार्टी बता है इसका मतलब क्या है नहीं वो कह रहे है राहूल गांदी ने साफ साफ कहा है कि अगर जो है वो लोग सरकार बनाएंगे तो एक नेशन में नेशनवाइड एक्सरे होगा एक्सरे होगा जिससे की सोश्यो एकनॉमिक स्टेटस लोगों का पता किया जाएगा किस वर किस जातिक पास कितनी दौलत ह कितना धन है इंस्ट्रिटूशन में कितनी भागेदारी है और उस इसाप से redistribution होगा तो इस इसाप से redistribution में इनकी प्राइटी तय है वो कहते हैं इनडिक्वालिटी को खत्म करने का यही तरीका है वो उनकी समझ है मुझे लगता है इतनी पुरानी पार्टी ने अपना मैनिफेस्टो माइनोरिटीज और एक्स्ट्रीम लेप्ट आइडियोलोजी वाले लोगों को आउट्सोर्स किया है तो जो मंगल सूत्र की बात है वो वो कहां से आती है वो इसी इसी का एक स्वाभाई कुप से जब वैल्ट आती है तो सारी चीज़े इंक्लूड होती है तो स्थ्रीधन हो गया लोगों के पास जो जित्ति वी जमापुन जी है वो होगी प्रॉपड़ीज होगी इन्हेरिक्ट देश की परंपरा उसे कोई लेन देना तो आप कभी नहीं लाएंगे इसको इन्हेरेटेंस टैक्स को विरासत टैक्स कभी नहीं हमने हमारा संकल्पत्र जनता के सामने पारदर सेटिक के साथ रख दिया इसमें सारी बात हम कुछ ठिपाय कर नहीं करेगी एक और बात जो है जो चर्चा में है इस वक्तु वह ये है कि मैनिफेस्टों को कॉंग्रेस की देखते हुए आप लोग कह रहे हैं कि ये OBC reservation को काट कर मुसल्मानों को दे देंगी इसका मैनिफेश्टों नहीं ये कर चुके हैं करनाटक में उनकी सरकार थी रातो रात करनाटक के सारे मुसल्मान को बैकवर्ड बना दिया ना बैकवर्ड ने इसका सर्वे हुआ ना कोई कमिशन बना धर्म के आधार पर सारे लोगों को बैकवर्ड गोसित कर दिया और उनको का कट्का है स्ट्री स्सी ओबीची का ही कट्ता है जब बात मैंने कहीं कि हम धर्म के आधार पर रिजर्विशन को समाप्त कर देंगे तो मेरे वीडियो को तोड मरोर करकर जनता के सामने पेश किया राहूल गांधी के राधनीति के अंदर कॉंगरेस की कमान समालने के बाद राधनीति का स्तर सटत्य पूर्ण तरीके से राहूल गांधी गिरा रहे हैं संसद में आप बहस नहीं कर सकते हो सोर सराबा करना बहिसकार कर देना बोलने नहीं देना डीबेट में हिस्सा नहीं लेना और बहार निकल कर प्रेस करना कि हमारे साथ अन्याय हो रहा है क्या समत्ते देश की जनता को देश की जनता है सब नहीं जानती है देश की जनता है सब चिजे बहुत अच्छे तरीके से जाती है लोग तंत्र में हेल्दी डिबेट होनी चाहिए और आप लोग भी उनको कुछ नहीं पूछते हो आप लोग उनको भी पूछना चाहिए वगर वे आप लोग सवाल हमें पूह वह पूछ लोग हमारी team लग़ी हूय है एक बात कास सेंसस के उसके बारे में वह बात करते रहते हैं कहते हैं जितने आबादी उत्ना हाध इसको आप कैसे देखते हैं कितने साल तक इस देश में Kongres का Sharsan कि पच्पन साल तक कभी नहीं करा है अब जब लगातार हार रहे हैं तब इस सारे चीजों को वो बोल रहे हैं इनकी मंसा नहीं है इस देश में पिछड़ा वर्ग विरोधी कोई पार्टी है तो एक मात्र पार्टी है कॉंग्रेस पार्टी काका साहिब कालेलकर कमिशन को इन्होंने सालों तक उपनी नहीं किया मंदल कमिशन को दबा कर रखा सेंट्रल के इंस्ट्रिट्विशन में ओबीसी को पिछड़ा वर्ग के लोगों को रिजर्वेशन नहीं दिया जब मंदल कमिशन लागू हो रहा था विपक्स के नेता के रूप में राजीव गांदी ने दो गंटे का विरोध का पासन करा है राहूल गांदी ने जरा वो और हमने तो देश को सबसे सफल प्रदानमंत्री पीछड़ा वर्क से और घरीब के घर से पैदा हुआ नेचरल लीडर नरेंद्र मोदी हमने देने का काम किया है नारेटिव बनाने की यह कोशिश है कि 400 अगर आ जाएगा तो बाबा साहब का Constitution आप चेंज करेंगे उसके बा अठमी नेकि श्वमता नरेंद्र मोदी जी को दस साल से इस देश की जनता ने दी है राहूल गांधी का एक रूल है जूट बोलो जोड से बोलो और बार-बार बोलो वो रूल को फॉलो करें आपको लगता है कि यह नैरेटीव इसलिए इसे बार-बार बोलते हैं नहीं बनता है नैरेटीव हम 10 साल से अधिकार प्राप्पती है जी आपने सिक्योरिटी की बात क तो मैं थोड़ा सा इस पर भी बात करना चाहूंगा कि आपने कहा है कि अभी हाल फिलाल में आप लोगों ने बहुत क्या कहते हैं नकसल पे क्राकडाउन किया आपने कहा है कि दो तीन साल में 36 गड़ में भी आप इसको समात कर देंगे नकसल नकसलियों को तो कॉंग्रेस के पहा कि यह मार्टर हैं इसको आप कैसे देखते हैं देखिए तुलसिदास जीने रामचरित मानस में क्या है कि जिसका खराब समय होता है कि प्रभू राम सबसे पहले इनकी मती हर लेते हैं कि कॉंग्रेश्यों के साथ 20 साइद यही समय आ गया है हमारे जवान अपनी जान जोखिम में डाल कर घने जंगलों के अंदर ऑपरेशन करकर नक्सल को मारते हैं और नक्सल कहते हैं कि हमारा कैडर मारा गया है और केंग्रेस कॉंग्रेस पार्टी कहती है फेक एंकाउंटर है बगवान ही बचाए इनको बगवान भी साइद नहीं बचा सकते हैं आपके पिछले कारिकाल में आप लोगों ने काफी बड़े काम किये आपने आर्टिकल 370 को रद किया आपने किया क्रिमिनल प्रोसीजर लौ लाए आपने तमाम इस तरह के बड़े काम किये पर अगर आज आप उपोजेशन को देखें तो काफी ऑपोजेशन वाले कहते हैं कि जो है यह जो 370 को वह वापस लाएंगे कहते हैं माइनोरिटी के वाट प्राप्त करने का टोटका है उनको ना सत्ता में आना है ना 370 को वापीस आना है ना उनको सत्ता में आना है ना माइनोरिटी एपीसमेंट करकर माइनोरिटी के वाट अंकीत करना चाहते हैं एक मात्रकारण से जुट फेला रहे हैं मैं इस इंटर्यू में देश की जनता को आपके माध्यम से बताना चाहता हूं राहुल जीन भारतिये जनता पार्टी का एक भी संसद संसद में जब तक ह अब यह इतियास का हिस्सा बन चुका है 370 और सी यह वास्तविकता बन चुका है सिर्फ आप इससे सिर्फ आपने इसको जल्दी बाजी में इंप्लिमेंट कर दिया कि इससे कुछ ना गरिकता भी लोगों कंद बिलेगे और यह कब तक पॉसिबल हो गाइसका क्या टाइम फ पहले ही मत अंति मत्दान के पहले ही नागरिक्ता देने की सुरुवत हो जाएगी इस आप लोग अमिजी युनिफॉर्म सिविल कोड की बात कर रहे हैं इसको आप कैसे देखते हैं यह वोट कहीं नहाप लोग अपना पना वोट साघ रहे हैं अपना अपना वोट नहीं धन्त जो समिधान ने हमारे लिए बना है उसमें लिखा गया है कि देश के विदान मंदल और देश की संसद ने उचीत समय पर प्रयास करना होगा कि इस देश में उनिफर्म सिविल कोड लागू मुझे लगता ही उचीत समय आ गया है और यह आज से हम नहीं कह रहे हैं जी हमा होना चाहिए यूनिफर्म सिविल कोड होना चाहिए अगर इंदेश पंथर निर्पेक्स है तो धर्म के आधार पर कानूम कैसे हो सकते नहीं होने चाहिए तो सलमान खुशीद जी ने अभी कुछ दिनों पहले उनका स्टेटमेंट जो है वाइरल हो रहा है वो यह कह रहे थ से बनी क्योंकि it could claw back enlightened muslim into its fold Congress could claw claw them back into their fold इसको आप कैसे देखते हैं इसका अधार पर ही साइद उनका गोशना पत्र बना है सलमान खुर्शीद जी ने गोशना पत्र ऐसा क्यों बना इसका रहस्या ही खोल दिया है वो फिर से करना चाहते हैं वागर उनको मालूम नहीं है देश की जनता जागरूख हो गई है आपकी एपीस्मेंट की पॉलिसी अब इसलिए सफल नहीं होगी कि एक एपीस्मेंट अब यह सफल नहीं होगी इधर बीच घुसपैठियों की बात हो रही है आप आपने सीए इंप्लेमेंट किया मैनेफेस्टों में एन आर्सी की कोई चर्चा नहीं है ऐसा क्यों दिखें सीए का इंप्लेमेंटेंशन कोविड के करन लेट हुआ है और हम मानते हैं कि पहले सीए को जमिन पर उतारना चाहिए वो प्रक्रियाप चल रही है और जहां तक गुसपैठ का सवाल है अब देश की एक ही राजे से गुसपैठ हो रही है बंगाल से क्योंकि ममताब एनरजी की सरकार का उस पर वरद हसते हैं वो घुसपैठियों में अपनी वाट बेंक देख रही है उनको घुसपैठ में राष्ट्रिय सुरक्सा खत्रे में है वो नहीं दिखाई पड़ता है उनको लगता है कि मेरे वाट बढ़ रहे है नकेवल बंगाल समग रदेश के लिए खतरनाक सोच है मैं बंगाल की जनता को रदय से अपील करना चाहता हूं कि इस बार भारतिय जनता पार्टी को सफल बनाएए इसके बाद वहां भाजपा सरकार बनाएए हम ऐसी बॉर्डर बनाएंगे कि परिंदा भी प्यार नहीं मार पाएगा इसलिए का दंखम से वो वि इंप्लिमेंट नहीं होने देंगे उनको मालूम नहीं है नागरिक्ता सेंट्रल सब्जेक्ट इसमें स्टेट को कुछ करना ही नहीं साथ मालूम है मगर माइनोरिटी को गुम्रा करने के लिए वो बोल थी अमिजी 22 जनवरी को राम मंदिर में प्राण प्रतिष्टा हुई यह आपका एक बहुत बड़ा बादा था जो आपने निभाया मगर ऑपोजिशन यह कहती है कि आज इस चुनाव में आप राम के नाम पर वोट कि हमने तो वोट लेने का कारानी समाप कर दिया ओपोजिशन को चिंता इसलिए है और पुरा देश उनसे नाराज इसलिए है कि जब राम मंदिर बना सांति पुर्वक्तर के सबना समवेधानिक रूप से बना और प्रान प्रतिष्टा हो रही थी इन्होंने प्रान प्रतिष्टा में नहीं इसलिए पुरा देश उनसे नाराज है कि हमने कभी यह नहीं कहा कि राम मंदिर बनाया इसलिए हमें बहुत दिए हैं अगर पुरे देश की जनता जानती है सत्तर साल से लोगो यह लोग अटका कर रखे थे मोदी जी ने पांची साल में केस भी जित भूमी पूजन भी किया और प्राण प्रतिष्टा भी और अध्भव्य राम मंदीर समग्र देश को अलहादीत करने वाला राम मंदीर बनाये अभी जी एक आखरी सवाल हिंदू मुसल्मान की जो चर्चा रही उस पर मुझे आपसे पूछना है प्रधान मंत्री ने पिछले साल एक साल पहले पासमंदा मुसल्मानों को एक आउट्रीज भी किया उनके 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 बारे में बातचीत भी की उनके बारे में वह सोचते भी काफी है एक तरफ ये बात हो रही है और एक तरफ ये इसमें कांट्राडिक्शन नहीं जरा भी नहीं प्रदान मंत्री जी ने सिर्फ पस्मंदा मुसल्मानों को आउटृत नहीं किया है ट्राइबल्स को भी किया है दलीत को भी किया है पीछड़ा वर्क को भी किया है गरीबों को किया है किसानों को किया है मात्रु सक्ति को महिलाओ को किय है यूआओ को भी किया है वो उनका काम हिदाई तो है विकास की रेस में जो पिछड़े हैं इनको सब के साथ एक लाइन में लाकर खड़ा करना वो सरकार का दाई तो है मुझे इसमें कोई तर्विरोध नहीं दिखाई पड़ता है माहौल चुनाव का है और आप हमारे साथ हैं आपके प्रेडिक्शन जो है बहुत दिनों तक बात करते हैं लोग कि अमित जी ने पहले ये बोला था ये सही हुआ तो कुछ स्टेट्स पर जाते हैं गुजरात में हैं आपके साथ तो गुजरात से शुरुवात करते हैं पिछले दो चुनावों से 26 में 26 सीटे आ रही है क्या इस पुठे हुए हैं आप लोगों से आप लोगों से हम बरोबर समवात कर रहे हैं उनसे मुझे पुरा भरोसा है कि सब चीजे अपनी जगे ठीक होगी हम 26 की 26 सीटे भी जीतेंगे और हमारे मार्जिन्स में भी बड़ोतरी करनाटका की और चलते हैं करनाटक का चुनाव आपक जीत हुई थी स्टेट असेमिली एलेक्शन में आपकी हार भी हुई है हाल फिलाल में तो ऐसे में आप करनाटका को कैसे देखते हैं खास करके अभी एक बहुत रवन्ना जी का एक आज आपने उस पर प्रेस कांफरेंस में आपने बयान भी दिया है तो आप जो उनका महिला पर जो प्रतारित महिलाएं हैं जो उसको आप कैसे देखते हैं क्योंकि वह आपके वहां पर सदस्य हैं आपका वहां उसे अलायंस है तो आपको यह अलायंस के प्रेशर में आ जाएंगे क्या कठोर कदम उठाएंगे आप मैंने आज सुबह ही भारते जनता पार्टी का स्टेट का लख़ाएंड ओडर स्टेट गॉपर्मेंट को समालना होता है और वहां उनकी सरकार कदम उनको उठाना है हमेंने उठाना है परतु भारतिय जनताँ पार्टी कि ईस घटना की घोर निंदा करती है और किसी भी हालत में कोई भी हो इसको सेहन नहीं किया जा सकता आज करना टक स्टेट गवर्मेंट को नोटीस बिन का लिया है। तो अलायंस का कोई प्रेशर नहीं है कोई उसके दबाव में आप कभी नहीं आएंगे इस मामले में। ना हम पर दबाव हैं ना हम दबाव में आएंगे। एक और कांड हुआ था नेहा हिरमत कवाला किस्सा जिसकों की एक लव जिहाद का कलर मिला है। कलर नहीं वहीं। इपक्का मामला ही लव जिहाद का है। यही मैं आपसे जानना चाहता था इस पर अगर आप कुछ बता सके। क्योंकि सीम और होम मिनिस्टर ने कहा है यह पर्सनल मामला है। वह अपनी माइनोरिटी वोट बेंक के कारण ऐसा कह रहे हैं। मुझे एक बात बताईए। बच्ची को किसी भी बच्ची को कॉलेज में सुरक्सा केमपर्स में मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए। इस तरह से हत्या होती है। और उसको पर्सनल मामला बताकर इस सामाजिक दूशन से आप नजरे चुरा रहे हैं। केवल वाट बेंक के लिए। उनको तो बंबलास्ट होता है वो भी गेस सिलिंडर का बलास्ट लगता है। जब नाई ये जाच लेती है तो पुरा पकड़ा जाता है। बेंगलूर में दस साल से बंबलास्ट नहीं हुए थे। इनकी सरकाराई SDPI का समर्थन उगलिया और अब बंबलास्ट होने लगे। अपनी वोट बेंक की पॉलिटिक्स के कारण कितने नीचे जाएंगे। देश की सुरक्सा, एंगलूर की सुरक्सा, करनाटक की सुरक्सा, इसको भी कॉंग्रेस पार्टी ताक पर रख रहे है। ऐसे माहौल में जिसके बारे में हम लोगों ने अभी चर्चा की कितनी सीटे देते हैं आप करनाटक में भारती जनता पार्टी और उसके गड़ बंबन तो देखिए अभी एक चुना होना बाकी है, मगर मुझे लगता है कि कम और बेस हम हमारी पोजीशन को बढ़कर आ सब्सक्रावर देखला क्या चलते हैं महाराश्त में एक औम जीः ऐजीपसी छिठोडी बनी हुई है, दो दल टूटे हैं, एक टुक्डा आपके साथ है एक टुक्डा उढ़र यह कहता है हमारवे ऑरी जनल वह कहता हमारा ऑरीजिनल दुक्रा है मगर ऐसेiedo News gry जी कि उद्धव और शारत्पवार जी के लिए कुछ सिंपथी वगर है थोड़ी वहां हो सकती है महाराश की जनता मोदी जी के साथ है जो मोदी जी के साथ है उसको वाट मिलेगा क्योंकि यह चुनाव देश का प्रदानमंत्री कौन बने इस पर लड़ा जा रहा है दो खैमे तेजस्वी यादव लालू यादव इनके नेत्रूतों में इंडिय अलाइंस है जिसका कोई निता ही नहीं है अब देश की जनता ने ताई करना है कि किस व्यक्ति को चुनना है एक और बारा लाग करोड के गपले गोटाले ब्रश्टाचार करने वाला इंडिय अलाइंस है दूसरी और तेईस साल मुख्यमंत्री और प्रदानमंत्री रहने के बावजुद भी 25 पैसे का जिस पर आरोप नहीं लगा ऐसे नरेंद्र हो दिये एक और गर्मी आते ही छुटी पर जाने वाला दल है विदेश में छुटी पर जाने वाला क्योंकि यहां गर्मी बहुत ज नरेंद्र हो दिये एक और अपने बेटे बेटी बतिजे बहुयों के लिए काम करने वाले रादनितिक दल है दूसरी और देश के घरीब मैला किसान युवा के लिए काम करने वाले नरेंद्र हो दिये तो देश की जनता ने तही करना है कि देश को सुरक्षित करने वाला व व्यक्ति चाहिए या अर्थ तंत्र को डूब होने वाला ग्रूप चाहिए देश की जनता ने राहुल जी फैसला कर रिया है देश की जनता नरेंद्र मोदी जी के साथ है और जो दल मोदी जी के साथ है उसको वॉट देगी चुनाव मोदी जी के प्रध्यान मंत्री बनाने का चुनाव 41 सीटे थी आपकी पिछली बार गडवन्धन की इस बार आप नतीजे आने दीजिए आप चौक जाएगे वहीं से 400 होता है तो महराष्ट से आपको पूरी उमीद है कि 41 से पक्का हम देखें आंकड़ा 41 का 40 हो जाए या 42 हो जाए कि कमो बेस यही परिणाम रहेगा महराष्ट मध्यपदेश उत्राखन जमू कस्मीर दिल्ली गुजरात करना टक हम सत्त प्रतिसत रिपीट करेंगे राजस्तान में हमारी बहुत कम कटोती हो सकती एक और दो सीट को उत्तर प्रदेश हम 5-7 सीट की बढ़ोतरी करेंगे और सा हम सोला के आसपास जा सकते हैं और सोला सोला और आसाम में भी 12 के उपर चले जाएंगे 12 भी हो सकती है कि बंगाल हम कम से कम 30 सीट जीते हैं पिछली बार आपने मुझसे 25 कहा था इंटर्व्यू में 30 यह तो हम जोड़कर आप निकाली सकते हैं कि कि होना होगा 370 होगा कि नहीं आपने सारे आखड़े दे दिये मैं महराश में अजीत पवार कह रहे हैं हर जगे जाके कि वो जब उन्होंने यह गड़बंधन आपके साथ किया तो शरत पवार जी की ब्लेसिंग से किया आप इस मुद्दे के बीचों बीच थे तो आप कुछ कि बताएं सकती क्या है मुझे मालूम नहीं वो किसको पूछ कर नेने करते हैं वो इनका इंटर्नल मामला है अगर यह सही है कि जब उनको अन्याय हुआ तो बड़े परेशान होकर उसरत पवार जी का साथ छोड़े थे ब्लेसिंग था या नहीं था वो तो सरत पवार जी ही तो वो आपके संघ नहीं आने वाले थे उनका उनका आने का कोई रादा नहीं था हमारी चरकाहनिए-बंगाल की आप्ने बात करी बहुत बड़ा नबर आपने दिया है तो पिछली बार भी 18 था इस देखिए संदेश खाली से जनता नाराज है वहाँ पर करप्षन बे इंतिहार करप्षन हो रहा है इससे जनता नाराज है गूसपैट से जनता नाराज है लॉइन ओडर की सिट्वेशन से जनता नाराज है और भतीजे के गुंडे की कट मनी से भी जनता नाराज है कि उदीशा में दोस्त दोस्त न रहा आप लोग आप लोगों के रास्ते अलग हैं वहाँ पर कल मैं प्रधानमित्री को जब इंटर्व्यू कर रहा था तो उन्होंने कहा कि यह उदीशा की असमिता कपर सवाल है इस बार तो आप इसको कैसे देखते हैं उदीशा में क्या हो देखे मेरा सपस्ट मानना है कि उरिषा विकास के मामड़े में पिछरता जा रहा है इसके साथ-साथ अरिषा की भासा औरिषा की संसकूर्टी और हुड Tuesday का पहनावा हर राज्य का विकास अपनी संभावनाओं की सबसे ज्यादा संभावनाओं का दोहन करते हुए होना चाहिए जो रिसा में नहीं हो रहा है इसलिए हमने नेने किया है कि हम अलग लड़ेंगे मुझे पूरा विश्वास है कि इस बार औरिस्ता की जनता मोदी जी के नेत्रूत में भारती जनता पार्टी को असिर्वाद देखे आपने बड़ा नंबर दिया लोकसभा चुनाओं के लिए राजी सभा की चुनाओं को आप कैसे देख रहे हैं देखे इसका एसेस्मेंट अभी चुनाओं की काफी देर है प्रत्यासियों की घोस्तना दोनों और से बहुत लेट हुई है मेरा एक ही दोरा हुआ है थोड़ा एसेस्मेंट आएगा परन्तु मैं इतना निश्चीत रूप से कह सकता हूँ कि औरिशा की जनता इस बार भारती जनता पार्टी को आसिरवाद देखे स्टेट में स्टेट के चुनाओं जी उत्तर प्रदेश में आपने अभी कहा कि आप सीटे बढ़ाएंगे पिछली बार की तरफ पिछली बार से उत्तर प्रदेश में सीटे बढ़ा है मतलब अगर सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी हो सकती है अरे तो बहुत ही बड़ा बने बैयान है आपका रिकॉर्ड 2014 कब्रेक होगा जी सब कुछ अच्छा रहा तो असी की असी भी जीत सकता है इसका म अनुषण गांधी और प्रियांका गांधी जी का कभी हां कभी ना कभी लड रहें कभी नहीं लड रहें अभी कुछ सुनने में आ रहा है कि शायद अभ नहीं लड रहें इसको कैसे देखते आप देखे लोग आत्मविष्वास घवा बैठ आ अपनी पुस्थे ए शीट से लेक आप सेल कॉंट्विडेंस को दिखाता है अमें जी अभी हम लोग कुछ दिन बिहार में थे तो वहां पर यह देखा गया है कि जो आप जो तेजस्वी और जो गडबंधन साथ में इनके साथ लड़ रहा है वो इस बार आपकी कुछ सीटों में कुछवाहा वोट काटने क की कोशिश कर रहा है कोई सवाल ही नहीं पैदा होता पिछली बार चालिस में 49 थी इस बार कुछ कटवती हो सकती है आपने राजस्थान की बात करी कि नहीं मैं नहीं देखता बिहार में कोई गडबढ़ हो तो बिहार में आप कांफिडेंस है कि आप रिपीट करेंगे ज़ तो साउथ इंडिया एक अगर पूरा साउथ का सीन ले ले तो अगर 129-130 सीटों में आप कितनी सीटे देखते हैं पिछली बार आपकी करनाटक के चारों राज्यों को मिला कर हम कॉंग्रेस से तो आगे ही जाएगे कुल मिला के कितनी सीटे क्या करला टामिलाडू में खाता खुलेगा हम बहुत अच्छा चुनाव लड़े हैं खाता तो निश्चीत रूप से खुलेगा परन्तु सीटों का अनुमान लगाना वहां इसलिए दिक्कत है कि बड़ी कांटे की तक्कर हुए पर दोनो दोनो और तिलंगाना और अंध्र को कैसे दिखते हैं अब अंध्रप्रदेश में हमारा एलाइंस हैं बहुत अच्छा चुनाव लड़ रहे हैं अभी शुरूवात है और तिलंगाना में तो हम लोग सबाए में बहुत अच्छा पर्फोर्मस करने हमारी अब तक की हाइस सीट हम कि अमिजी एक सवाल और इस चुनाओं के पहले दो सीम जो है अरेस्ट हुए है केद्रिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री है एमन सुरें जी अंदर है तो आज सुप्रीम कोट ने इडी से टाइमिंग ऑफ अरेस्ट पर क्वेस्टन उठाया है तो इसको आप कैसे देखते हैं ने दिखें इडी सुप्रीम कोट के सामने एक्स्प्रेंड करेगी मगर मैं बताना चाहता हूं यह 19 समन के बाद हाजर नहीं हुए पहले समन में अगर आये होते तो चुनाव के छे महिना पहले एरेस्ट हो जाते उनीस बार समन्स दिया गया वो आये ही नहीं अब उनकी धर्बपत्नी सुनिता केजरिवाल जी कह रही है कि उनको इंसुलन नहीं दिया जा रहा है वहां पर उनको ठीक से रखा नहीं जा रहा तिहाड जैल दिल्ली सरकार के अंतर्गत आता है जिसके मुख्यमंत्री केजरिवाल जी है तो क्या उनको मारने की साजीस वो स्वयम कर रहे हैं वो कहते हैं कि वो डीजी प्रिजन्स जो है वो दिल्ली पुलिस को शायद रिपोर्ट करता है जरा भी नहीं प्रिजन सीधा द सब्टों से बात कर रही है हर बार नारा नारा लगाती है कि बीजेपी फिविएम की वजह से चुनाव जीता है अब आप लोग channels on election की बात कर रहे हैं यह लोग इवियम की बात कर रहे हैं दिए आप क्या ये कर पाएंगे वन नेशन वन एलेक्षन पहले एक बात सप्ष्ट कर दो जी रहूल गांदी जी जो बोलते हैं वो सोच विचार कर नहीं बोलते हैं अगर हम EUM के कारण जीतते हैं तो तेलंगाना में क्यूं हारें ? तदुमिल नाड में क्यों हारे कि केरल में सालो से क्यों हार रहे हैं हीमाचल में क्यों हरें February बं갈 में क्यों हारे यह तो राहूल गांदी ने सपस्ट करना चाहिए कि gives the तो वह चली नतीजों में हम जितते हैं तो भी सपत नहीं लेंगे जितते हैं तो नए कपड़े पेन कर सपत ले लेते हैं हारते हैं तो ईम ठीक ठराफ फोड़ते हैं की प्रकार की रखी निती है जब आप जितते हो तब ईम सही जब हारते हो तो एम नका रहा है क्या देश की जनता इसको समधती है मगर मुझे तो आश्चरे हो रहा है इतनी बड़ी पार्टी अपने नेता के एडवाइजर क्यों नहीं बदलती है मैं दूर से देखता हूं मुझे आश्चरे होता है खेर छोड़िए उनकी पार्टी का सवाल है वन नेशन वन इलेक्शन हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करें अगला चुनाव दो हजार उनतेस वन नेशन वन इलेक्शन हो अमिजी थोड़ा हटते हैं कुछ अंतराश्री मुद्दो पर भी बात करते हैं वाशिंग्टन पोस्ट पर एक आटिकल आया है उसमें जो है उन्होंने कहा है कि रॉ जो हमारी इंटेलिजेंस एजन्सी रॉ प्लॉट कर रही थी कुछ टर्रोरिस को यूएस में मारने का वह सूरना चाहिए अगर कोई कॉंक्रीट आरोप है तो इजन्सिया उसका जवाब देगी अगर कोई सरकार डिप्लोमेटिक मेथर से हमारे साथ चर्चा करती है तो हम उसका जवाब देंगे कैनेडा में निजर निजर के मर्डर पर भी ये बात हुई थी कि जो है ऐसे आरोप म इंडिया में लगने से मैं नहीं मनता को गंबीर सवाल करें इसी से जड़ा हुआ एक और रिपोर्ट आई थी वो गाडियन पॉब्लिकेशन में थी उसमें था कि पाकिस्तान में बीस बीस टेरोरिस्ट को जो है इंडिया इंडिया ने फिर रॉकी बात ती उस कुछ लोगो में का सवाल है कि प्रणतु मैं इतना निश्चित रूप से मानता हूं कि यह तो एक्सपोस होई गया कि पाकिस्तान की स्वाइल पर भारत में अतंग फिलाने वाले लोग थे प्रधान मंत्री जी भी कह रहे हैं आपके काफी वरिष नेता भी कह रहे हैं कि अब यह भारत वो भारत नहीं रहा जो कि खड़ा होके साइट से तमाशा देखेगा यह भारत वो है जो घर में घुस कर मारता है इस पर आपका क्या बजाए निश्चित रूप से सर्जीकल स् जो कि भारत में इलेक्टोरल और्टोकरसी, ताना शाहि तमाम तरह की बाते करते हैं इसको आप कैसे देखते हैंक्या कोई इसमें यह इलेक्शन के समय में यह जो बार बार पिछले 3-4 महनों में आता है इसमें आप साजिस देखते हैं या साजिस बाजिस छोड़ दीजे मैं बड़े गवरव और विश्वास के साथ कह रहा हूं हमारा लोक तंत्र, हमारी लोक तंत्रिक पध्धती और हमारा चुनाओ तीनों दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रांसपरंट है, सबसे ज़्यादा विश्वस्ति है अभी जी कश्मीर पर एक सवाल, क्या कश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाओ लड़ेगी, आपने कहा है कि आप आप वहां पर आवाम का दिल जीतना चाहते हैं, तो ये सीधा सवाल है, इसका आप क्या जवाब देंगे अभी पार्टी ने ताई नहीं किया है, पार्टी ताई करेगी, परन्तों हम जम्मू में परंपरागत रूप से लड़ते ही रहें कॉंग्रेस एक बात और कह रही है, कह रही है कि ये इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है, कह रही है कि मुकेश दलाल निर्विरोज जो है चुन लिये गए सूरत से, अभी इंदोर में भी ऐसा हुआ है देखे इस देश में 37 लोग निर्विरोज चुने गए और उसमें से सबसे ज़्यादा कॉंग्रेस के चुने गए तब तो कॉंग्रेस ने ऐसा नहीं कहा हर पार्टी ने अपने अच्छे कारेकरता को टिकिट देना चाहिए अब कॉंग्रेस पार्टी जबरजस्ती इनके कारेकरताओं को टिकिट देती है कारेकरता हार देखकर मैदान से भाग जाता है इसमें भाठी जन्दा पार्टी क्या कर सकती है इनके उमेदवारों को टिकाने का काम हमारा नहीं है उनका है अभी एक बुद्दा और आज उठा है जो है जो है कि कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो एक भारत विरोधी सभा अटेंड कर रहे थे जहां खालिस्तान के नारे लगे प्रो खालिस्तान नारे लगे वहां पे प्रधान मंत्री और कुछ कैबनेट मिनिस्टर्स के जो है पोस्टर लगे जिसको कि कहा यह वॉंटेड हैं इसको इसको आप कैसे देखते हैं इसके क्या भारत सरकार ने वहां के रागदूद को आज समन किया था जिए और उनसे एक्स्प्लिनिशन भी मांगा गया है नाराजगी भी हमारी व्यक्त किये हैं तो इस पर और कोई कारवाही कि अभी इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी हमिजी आप इतना दौर कर रहे हैं आप आज तीन अलग अलग प्रदेशों से यहां आएं उसके बाद आपने करता था तब छोटे स्थर पर काम करता था तो भी दौरे होते थे राज्ये के होते हैं अब देश के होते हैं आप पोजेशन की नीद उड़ाने में के लिए आप जाने जाते हैं आप सो पाते हैं कि नहीं मैं कभी नेगेटिव सोच के साथ काम नहीं करता हूं मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूं हां इससे किसी की नुइंद उरती है तो वह उनका प्रॉब्लेम है मेरी पार्टी को जिताना मेरी पार्टी के लिए काम करना यह मेरा दाई तो है और मैं उसको बहुत अच्छे तरीके से करता हूँ अमिर जी आप हमारे संग जुड़े आपने हमारे सवालों का जवाब दिया साबर मती तट तक आप आए और यहां पे आपने हमसे बातचीत की उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद धन्यवाद रहा हुल जी